हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका राज किछन्स रैस्पी में मैं आपका दोस्ट फ्रेंड राज और आज हम बनाएंगे लौकी और ग्यों के आटे से डिलेशिस चटपटा बच्चों को काफी पसंद आने वाला मांग मांग कर बच्चे खाएंगे इस नास्ते गोर काफी हेल लौकी का नाश्ता बनाने के लिए लौकी तो हमें चाहिए तो लौकी को तो भी रखते साइड में यहां डालते हम सबसे पहले बरतन के अंदर एक कप बरके सूजी वजन करीब देट सो ग्राम के असपास करीब पचास ग्राम से थोड़ा साथ सतर ग्राम बेशन और यहां दालेगे हम सो ग्राम सो अबीन बडी का पाउडर यह बिलकुल बारीक छानलें मिकषि में पीसने के बाद में इसमें डालेगे हम हल्दी हाफ tea spoon साथ में डालेंगे नमक, हाफ टेबल स्पून, आप ले सकते हैं स्वाद अनुसार, काली मिर्च, दर्दरी कुटी भी, हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून, साथ में हरी मिर्च बारी कटी भी, थोड़ी सी डालेंगे करी, बत्ता गोबी, बहुत लिटल और डालेंगे इसमें, हम अद्रक और लैसुन, चार से पाच कलियां लैसुन की, और आधा इंच अद्रक, आप ज्यादा भी यूज हो ले सकते हैं, वन टेबल स्पून, भुनावा जीरा, और हाफ नदवार्द स्पिंच अज्वाइन, क्रश करी वी और भुनी वी, साथ में इसमें एड करेंगे हम, करी, डेड़ सो ग्राम दही यानि कर्ड, अच्छा भड़िया सा फेवर देने के लिए प्याज, बारी कती बिल्कुल, चौपर में अब्या काटा इसको, प्याज ट्यालने के बाद इसमें करेंगे दो बॉइल, मीडियम साइज के दो, मीड जैसे आलू है, प्याज है, ये चीज़े आप स्कीप कर दीजिए, सिर्फ इसके ब्लॉकी भी डालेंगे, तो भी बड़े अनास्ता बनेगा, लेकिन अगर और और भी बड़े अपनाना है, तो ये डाला तो मैंने आलू यहाँ पर एक स्कीप कर दिया, एक ही आलू यहाँ कर देंगे इसमें, ट्यूरी हमने एड कर दी है, यहाँ लाल मिर्च एड कर रहे हैं, आप इसकी कर सकते हैं, और यह लाल मिर्च कश्मिरी है, ठीक ही नहीं है, और अब इसको हम मिलाते हैं, एक बार, तो अब यहाँ पर हमने इसको एक बार अच्छे से नॉर्मली तो मिला अब इसमें डालें काड़िए पानी करी इतना पानी करी अर परदे बार डाल डालें और मिलाए के साद मिला रहा हूं इसको हाल फिला हलम रखते हैं ढक करी 15 से 20 मिनिट के लिए ढके रखे वे पूरे हो चुके केंस को 25 से 30 मिनिट डखकन हटा लेते हैं और सबसे पहले इसमें डालते हैं खाने वाला सोडा करीब साथ से आठ पिंच आप इस लिए दो इनों के पाउच भी डाल सकते हैं मिला लेते हैं साथ ही हमने जो लाख की लिटी शुरूं में मिला लेते हैं 25 साथ में डालते हैं टेबल स्पून चाड मसाला और काफ़े लाधे, अच्छे हमने मिला लिया और आपको भी अच्छे मिलाये और पूरी ऐए फेमली के लिए मस नास्ता बहने वाला लौकी और काफ़े सारे वेजेटेबल है बच्चे मांग मांग के खाने वाले और इधर हमने इडली ट्रेय में तेल लगा दिया अच्छे से ग्रीस कर दिया है और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा हम डालेंगे अब इसको हम यहां पर इडली कूकर हमने पानी चड़ा दिया गरम करने के लिए करीब हमने इसमें दो गिलास पानी डाला है और इसको उठाकर इसमें रखेंगे और यहां तक ही डूबना चाहिए और यह रख देता है और अब इसे 20 मिनिट के मेडियम लो फ्लेम पर ढखकर रख देते हैं यहां पर हो चुके हैं पूरे 25 मिनट कैस करते हैं बन और 5 मिनट इसको इसी में रहने देते हैं तो 5 मिनट हो गए रखे वे अब अठा लेते हैं धकन और इसको निकाल कर अभी भी काफी गरम है इसको निकाल करेंगे ठंडा हमने इनको का लिया है ठंडा अब निकाल लेते हैं इनको यह देखिए यहां पर हमने निकाल कर इनके दोपीस कर लिए हैं इसी तरीके से आप भी कर लें तड़का लगाएंगे जीरे का और राई का थोड़े से तेल में तो यहां हमने तेल चड़ा दिये हैं गरम हो गया है तो सबसे पहले डालते हैं जीरा जीरे के बार डालएगे इसमें खूदी थोड़ीसी और थोड़ीसे डालेगे कई लीव्स यानि कई पत्ता यहां पर राई को तर्का लगने के बाद एक एक करके यह पीस इसमें टैन कर देंगे हम तर्का लगने के बाद निकाने बच्चों के लिए और बड़ों के लिए तोर इस चली फ्लक्स इस तरीके से गाल कर इसली पर और टॉस कर ले यह मस्क चटपटा लजीज बच्चों को बहुत पसंद आने वाला नास्ता बन करते हैं तो चलिए करते हैं से सब्सक्राइब कर लिए थोड़ा से चिली फ्लक्स और और थोड़े से हमने सफेद तिल इस पर छिरके एक कड़ी पत्ता गानिश किया है और बच्चों के साथ मिल अच्छों के लिए तो याज करते हैं।